Welcome to our YouTube channel Sama Academy. Sama Academy में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम करने वाले हैं कक्षा आठ का अंतिम मॉडल पेपर यानी संस्कृत का। इससे पहले अपन ने पांचों मॉडल पेपर कर चुके हैं, यानी प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण पत्र 2022 मॉडल प्रश्न पत्र कक्षा आठ के लिए जो संस्कृत का रहने वाला है। हम बात करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स की, यानी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रश्न यानी सौ सबसे पहले दिए गए हैं, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप, जिसको इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव टाइप या वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है धूमछिका की जनयति, यानी धूमछिका वो क्या जनयति, तो माधुर्यम, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। तो अपने को बुकलेट के अंदर ही इसका आंसर लिखना है ए। नेक्स्ट है सदैव कुत्र निधेय चरणम, तो इसका आंसर हो जाएगा पूर्त, यानी ब। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गहम शून्यम सुता विना इति पाठ्यस्य कर्म क, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा षष्ठम, यानी स। नेक्स्ट है शालिनी ग्रीष्मावकाशे कुत्र आगच्छति, यानी शालिनी ग्रीष्मावकाश में कहाँ जाएगी, पितृगृहम, यानी अपने घर पे, पिता के घर पे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है पांचवा गुणा गुणगेशु भवंती, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोसा, क्या हो जाएगा ब। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छः की, लुब्धस्य नश्यति, लुब्धस्य नश्यति यश, इसका भी राइट आंसर हो जाएगा ब। नेक्स्ट है गुहाया स्वामी आसीत, इसका राइट आंसर हो जाएगा दधिपुत श्रृंगा श्रृंगालय श्री गालय यानी श। नेक्स्ट है गज परिमाणम धार्यति, तो इसका हो जाएगा गजधर ब। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पिब धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन अस्ति, यानी पिब धातु का लट लकार और एक पुरुष एक वचन बताना है, तो क्या हो जाएगा पिबती, यानी पिब, पिब का पिबती यानी ए। नेक्स्ट है गत्वा पदे प्रत्यय अस्ति, तो कत्वा, गत्वा प्रत्यय अस्ति कत्वा, तो राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्यालय इति पदे संधि अस्ति, यानी विद्यालय इसकी संधि क्या होगी, तो विद्या प्लस आलय, क्या हो जाएगा विद्या प्लस आलय, तो राइट आंसर हो जाएगा स, विद्या प्लस आलय। नेक्स्ट है धनम ददातु भिक्षुक पदस्य चतुर्थी प्रयुज्य, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भिक्षुकाय यानी द. नेक्स्ट है पठती पदे लकार अस्ति, यानी पठती पदे लकार अस्ति, क्या हो जाएगा राइट आंसर लट लकार, यानी ऑप्शन हो जाएगा ए। नेक्स्ट है उपकार इति पदे कम उपसर्ग, कम उपसर्ग उपकार में, तो कौन सा उपसर्ग होता है उपकार में, उप उपसर्ग होता है, उप यानी ब। नेक्स्ट है सिक्सटी इति क कृते शब्द लिखता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक षष्ठी यानी द. नेक्स्ट बात करते हैं रिक्त स्थानी पूर्यत, यानी रिक्त स्थानों की क्या करनी है? पूर्ति करनी है। तो पहला है विहाय यो ही देव मेवा लंबते, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पौरुष। क्या हो जाएगा? पौरुष। नेक्स्ट है तस्य मूर्धनि तिष्ठन्ति वायसा, तो इसका हो जाएगा प्रसादा सिंहवत, प्रसादा सिंहवत। नेक्स्ट है समुद्र मासाध्य, समुद्र मासाध्य तो भवंतो पेया, भवंतो पेया। नेक्स्ट है तस्य वर्धन्ति आयुर्विद्या यशोबलम, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चत्वारी, राइट आंसर चत्वारी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं। अधोलिखित पदयों संधि कृत्वा लिखित, यानी इनकी पदों की संधि करनी है। पहला है यानी संधि करे प्लस अर्थम, करे प्लस अर्थम, तो इसका हो जाएगा कर्यार्थम, कर्यार्थम। नेक्स्ट है उपचार प्लस अर्थम, तो उपचार्थम, क्या हो जाएगा? उपचार्थम, उपचार्थम। नेक्स्ट है उचितावेन चित्वा वाक्य पूर्ति कुरुत, यानी वाक्यों की पूर्ति करनी है, तो इसमें क्या आएगा? राजा तथा प्रजा, यथा राजा तथा प्रजा, क्या आ जाएगा? यथा, यथा राजा तथा प्रजा। नेक्स्ट है यावत सफल सफल न भवति परिश्रम करु, तो इसमें आ जाएगा तावत, क्या आ जाएगा? तावत। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधोलिखित पदयो धातु प्रत्ययन योज्य लिखते हैं, यानी धातु और प्रत्यय को जोड़कर शब्द बनाना है। क्री प्लस तुमन, क्री प्लस तुमन तो कर्तुम, क्या हो जाएगा? कर्तुम। नेक्स्ट है गम प्लस कत्वा, अभी आया था पीछे गम प्लस कत्वा, तो यानी गत्वा, क्या हो जाएगा? गत्वा। नेक्स्ट है अधोलिखितो पदयो लिंग वचन च लिखता है, यानी लिंग और वचन लिखना है। कन्यायाम, कन्यायाम का लिंग क्या होता है? तो कन्यायाम का लिंग होता है स्त्रीलिंग और वचन होता है बहुवचन। नेक्स्ट है बालकेन है, बालकेन यानी लिंग होता है पुल्लिंग और वचन होता है एक वचन। नेक्स्ट है, है उपसर्ग पृथक कृत है, यानी उपसर्ग को पृथक करना है। किसको पृथक करना है? उपसर्ग को। उप गम्य, तो उप प्लस गम क्या हो जाएगा? उप प्लस गम। नेक्स्ट है समपूज्य, सम प्लस पूज्य, यानी उपसर्ग को पृथक करना है, यानी अलग करना है।
नेक्स्ट है उचित कथनानम सक्षम आम, अनुचित कथनानम न, यानी जो सही है उसमें आम भरना है, जो गलत है उसमें न भरना है। तो निज निकेतनम गिरि शिखरे अस्ति, तो आम यानी राइट है। गमनम सुक्रम अस्ति न यानी रॉन्ग। सदैव अग्रे चलनीयम आम यानी राइट। पुरुतः निधेयि चरणम राइट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ, सुमेलन कुरुत है यानी इनको सुमेलित करना है। क्या करना है? सुमेलित करना है। पूर्वतः, तो पूर्वतः का किससे सुमेलित होगा? परष्ठम यानी ग से। किससे सुमेलित करना है? ग से। नेक्स्ट है जिही भीतिम, जिही भीतिम यानी भज भज शक्तिम, तो इसको च से मिलान करना है। नेक्स्ट है सवकियम, सवकियम यानी परकियम, सवकियम का क्या हो जाएगा? परकियम यानी घ से मिलान करना है। नेक्स्ट है भीति, तो भीति यानी साहस, भीति यानी साहस। नेक्स्ट है अनुरक्ति, अनुरक्ति यानी विरक्ति, अनुरक्ति यानी विरक्ति। नेक्स्ट है गमनम, तो गमनम यानी आगमनम यानी ख से, लास्ट छह नंबर को ख से मिला देंगे। नेक्स्ट बात करते हैं सौ पाठ्य पुस्तकात् श्लोक द्वयं लिखते यो प्रश्न पत्रे न स्यात्, यानी जो प्रश्न पत्र के अंदर श्लोक नहीं है वो दो श्लोक अपने को इसमें लिखने हैं। पहला है सुपूर्ण सदैव अस्ति खादान भांडम नदीनाम जल यतर पीयूषे तुट्यम इयम सवर्णवदय भाति सस्य धैर्यम छितो राजते भारत सवर्ण भूमि, यानी ये अपने किताब के अंदर यानी अच्छे तरीके से मिल जाएंगे, अच्छे तरीके से इनको याद करने हैं। यानी दो श्लोक, कम से कम दो श्लोक आपको याद होने चाहिए। सेकंड है वने दिग्जनानम तथा केसरण्यानाम तटिना मित्र वर्तते भूधरणम सिखिना सुकाना पिकाना ध्रेयम छिता राजते भारत सवर्ण भूमि, यानी दो ये श्लोक अपन ने कर लिए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं घटना क्रमानुसार वाक्य नहीं लिखता है, यानी घटना के क्रम के अनुसार इन वाक्यों को अरेंज करना यानी लिखना है। तो सबसे पहले यानी ये जो नीचे एक आपको उत्तर लिखना है, इनमें इनमें इनको जचा के लिखना है, यानी क्रम वाइज यानी घटना के अनुसार लिखना है। तो सबसे पहले जो आएगा, पहला आएगा परिभ्रमण सिंह धूर्तो जाता है, यानी एक नंबर पे, यानी एक नंबर है वो वहां पे ये लिखना है। नेक्स्ट है सिंह एका महती गुहाम, ये दो नंबर पे लिखना है। नेक्स्ट है गुहाया स्वामी दधि पूछे नाम श्रृंगालय समागस्त है, तो ये तीन नंबर पे। नेक्स्ट है चार नंबर पे गुहा कोयपि इति श्रृंगालस्य विचार है, तो ये चार नंबर पे आ जाएगा। नेक्स्ट है दूरस्थ श्रृंगालय रोवे कतरुमार्धम, तो ये पाँच नंबर पे आ जाएगा। नेक्स्ट सिंह श्रृंगालय से आहन मकरोत, ये छः नंबर पे आ जाएगा। नेक्स्ट दूर पलायनम श्रृंगालय श्लोक पठतम, ये सात नंबर पे आ जाएगा। नेक्स्ट है अतर अतः तत्रैव निगूढ़ो भूत्वा तिष्ठामि, तो ये आठ नंबर पे आ जाएगा। यानी अपने इसमें नीचे जो खाली स्थान यानी जो जगह दी गई है इनके अंदर अपने को इनको लिखना है। नेक्स्ट है अधोलिखितम गद्यांश पठिता प्रश्न मुत्राणि संस्कृत भाषायां लिखता है, यानी संस्कृत भाषा में यानी इस पैसेज को यानी इंग्लिश में पैसेज को पढ़कर इनके अपने को उत्तर देने हैं। तो पहला है अस्य गंधास्यम पठित्वा उचित शीर्षक लिखते हैं, यानी उचित शीर्षक, तो उचित शीर्षक हो जाएगा इसका भूभिचित है सिंह, भूभिचित है सिंह। नेक्स्ट है वने क प्रतिवस्ती सम, तो वने क प्रतिवस्ती यानी खर्ण खर, क्या हो जाएगा खर्ण खर। नेक्स्ट है सिंहस्य किम नाम अस्ति, यानी सिंह को किस नाम से जानते हैं, तो खर्ण खर है, क्या हो जाएगा खर्ण खर है। नेक्स्ट है सिंह क अचिंतनम अचिंत्यत, यानी तो इसका हो जाएगा नूनम एतस्य गुहा रात्रो को अपि जीव आगच्छति। नेक्स्ट है परिभ्रमण सिंह कह जाता है, तो परिभ्रमण क्षुधार्थ है, क्षुधार्थ है। नेक्स्ट है सूर्यास्त, सूर्यास्त समस्य स क अदृश्यत, तो गुहा दृष्ट्वा, गुहा दृष्ट्वा। रेखांकिता निदपानी निपदानी आर्धत्य प्रश्न निर्माण कृत है, यानी रेखांकित शब्द है उसका प्रश्न निर्माण करना है। गुणा गुणगेशु गुणा भवंती, तो इसका अपने को यहाँ पे सिर्फ के लगाना है, बाकी सेम का सेम, के गुणा गुणगेशु गुणा भवंती। नेक्स्ट है नद सुस्वादुतया भवंती, तो ये नदय की जगह यानी का, का नदय सुस्वादुतया भवंती। फिर है व्यादय व्याघ्रम जालत बहि निस्तारत, तो क व्याघ है व्याघ्रम जालत बहि निस्तारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधोलिखितान प्रश्नान पूर्ण वाक्यन उत्तरत है, यानी वाक्यों का पूर्ण उत्तर देना है। प्रत्येक क्वेश्चन एक अंक का छह क्वेश्चन है। वयम कस्या दिशि अग्रेसराम, तो डीजी भारतम, डीजी भारतम इति दिशि अग्रेसराम। चंचलेन वने की कृतम, तो चंचलेन वने जालम विस्तारित, जालम विस्तारित। नेक्स्ट है केसाम समवाया सप्त भंगिने इति कथ्यते, तो सप्तराजम, क्या जाएगा सप्तराजम। राकेश शालिनी कुतर गंतु कथयति, यानी राकेश शालिनी के साथ कहाँ गया, तो चिकित्सालयम, कहाँ पे गया चिकित्सालयम। नेक्स्ट है कस्य यस नश्यन्ति लुब्धस्य, क्या हो जाएगा लुब्धस्य।
नेक्स्ट है भारत जनता अहम के परिपूता अस्ति, तो आध्यात्म तटनी सनाने, आध्यात्म तटनी सनाने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन नंबर अठारह, मंजूषायाम लिखिताना शब्दानां सहायन कथा लिखते है, यानी इन शब्दों को इसके अंदर लिखना है, यानी ये शब्द दिए गए हैं, ये शब्दों को इसमें भरना है। पहला है एक्समिन वने, एक्समिन वने काश्चन, तो पहले के अंदर आ जाएगा काश्चन। नेक्स्ट व्याध जाल विस्तारतम दूरे, क्या आ जाएगा? दूरे, दूसरे में आ जाएगा दूरे। नेक्स्ट है सपरिवार कपोत राजा, तो नीचे, यानी ये तीन नंबर में आ जाएगा। नेक्स्ट है यदा कपोता, क्या आ जाएगा? कपोता, यदा कपोता। नेक्स्ट है तस्य युक्ति, तस्य युक्ति, नेक्स्ट आ जाएगा तस्य युक्ति। नेक्स्ट उसके बाद में संभवम, यानी इसके अंदर आ जाएगा संभवम। नेक्स्ट है अतः उक्त्यम सहसा, अतः उक्त्यम सहसा। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर बीस, अवस्थस्या कारणतः दिवनस्य अवकाशार्थम प्रधानाध्यापक प्रति प्रार्थना पत्र, यानी प्रधानाध्यापक को प्रार्थना पत्र लिखना है, यानी दो दिन के अवकाश का। तो इसका फॉर्मेट पूरा का पूरा आपको पेपर में यानी आपकी बुकलेट में मिलेगा, आपको कुछ एक शब्दों का इसमें भरना है। जैसे सेवायाम श्री मत प्रधानाध्यापक महोदय, राजकीय माध्यमिक विद्यालय उदयपुरम राजस्थान, विषय दिवन दिवसीय अवकाशतम, यानी दो दिन का अवकाश महोदय शून्य। अब आपको यहाँ पे भरना है निवेदन, यानी एक नंबर पे भरना है निवेदन। नेक्स्ट है अस्ति निवेदनम अस्ति अतः अहम जवर पीड़ा, तो इसमें आपको भरना है जवर पीड़ा। नेक्स्ट है अतः विद्यालय आगंतुम, अतः विद्यालय आगंतुम, इसमें विद्यालय आगंतुम भरना है। अस्मात् कारणतः, अस्मात् कारणतः, अब इसके अंदर लास्ट इसमें भरना है कारणतः। नेक्स्ट है अवकाश, अवकाश दत्वा, यानी दो दिन का अवकाश दत्वा। नेक्स्ट उसके बाद में भवताम आज्ञा पालक कक्षा, कक्षा अष्टम, तो यहाँ पे कक्षा अष्टमी आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है निर्देशानुपालन प्रति स्वीकृत उदाहरण विशेषी निबंध लेखनम कृत है। अब आपको एक निबंध उदाहरण के बारे में एक निबंध लिखना है। इन शब्दों का यूज करते हुए विद्यालय से समीपे वृक्षा खगा पुष्पाणि भ्रमणाय, यानी इन शब्दों का यूज करते हुए आपको क्या लिखना है, एक निबंध टाइप करना है। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा।